नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आपका Raas Leela में। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सांप अपनी केंचुली कैसे और क्यों उतारता है। तो चलिए शुरू करते हैं। हिंदू धर्म में सांप को कई धार्मिक कारणों से पूजनीय माना जाता है और सांपों की पूजा भी की जाती है। हर साल नाग पंचमी के अवसर पर देश भर में घरों में नागों के लिए खास पूजन अनुष्ठान किए जाते हैं और मंदिरों में नागों को दूध चढ़ाया जाता है। सांप एक रहस्यमयी जीव माना जाता है जिसके बारे में कई अनोखे और रोचक तथ्य खोजे गए हैं। आज हम आपको इन्हीं तथ्यों के बारे में बता रहे हैं, जिसमें सांप की केंचुली उतारने संबंधी भी रोचक जानकारियां हैं। सभी जीवों की त्वचा की ऊपरी परत समय-समय पर मृत हो जाती है, जिसके बाद अपने आप नई त्वचा आ जाती है। पर सांप एक लौता जीव है जो अपनी त्वचा की बाहरी परत को निश्चित अंतराल के बाद खुद उतार देता है, जिसे केंचुली उतारना कहते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सांप का केंचुली उतारना देवी स्वरूप है और माना जाता है कि जब सांप केंचुली उतारता है उसकी उम्र बढ़ जाती है और वो अमरता को प्राप्त कर लेता है। सांप की त्वचा स्वाभाविक रूप से सूखी और सूक्ष्म होकर जलरोधी आवरण यानी वाटरप्रूफ कोट वाली होती है और उसके प्रजाति के अनुसार चिकनी या खुरदुरी हो सकती है। जब सांप को लगता है कि उसकी बाह्य त्वचा में किसी प्रकार की खराबी या नुकसान हो रहा है, तब सांप अपनी केंचुली उतार देते हैं और खुद को त्वचा संक्रमण से बचाते हैं। केंचुली उतारने के करीब एक सप्ताह पहले से सांप सुस्त हो जाता है और ऐसे में लिम्फेटिक नामक द्रव्य के कारण सांप की आंखें दूधिया सफेद होकर अपारदर्शक हो जाती हैं। इस अवस्था में ये भोजन भी नहीं करते और केंचुली उतारने के बाद प्राप्त नई त्वचा चिकनी और चमकदार होती है, जिससे वो बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं। सांप का केंचुली उतारने का तरीका बहुत ही पीड़ादायी होता है और केंचुली उतारने की प्रक्रिया सांप अपने जबड़े से शुरू करते हैं। जब त्वचा में चीरा लग जाता है, उसके बाद सांप खुद को पेड़ के ठूंठ, कांटों, पत्थरों के बीच की खाली जगह में फंसाता है और अपने बदन को सिकोड़ कर धीरे-धीरे खिसकता है, जिससे पूरी केंचुली अलग हो जाए। सांप की केंचुली देखकर बताया जा सकता है कि सांप कौन सी प्रजाति का है, क्योंकि सांप की त्वचा पर पड़े शल्कों की आकृति इनसे शत प्रतिशत मिलती है। सांप की उम्र उसकी सेहत, प्राकृतिक आवास, तापमान और आर्द्रता आदि पर निर्भर करती है कि सांप अपने जीवन काल में कितनी बार केंचुली उतारेगा। आपको बता दें कि धामन सांप साल में तीन चार बार केंचुली उतारता है, वहीं अजगर और माटी का सांप साल में एक ही बार केंचुली उतारता है। केंचुली पर सांप का रंग नहीं आ पाता, क्योंकि रंगों का निर्माण करने वाले पिगमेंट कोशिका सांप की त्वचा में ही चली जाती है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए नमस्कार।